उत्तर प्रदेश के उपचुनाव से पहले karhal seat पर anujesh yadav को उतारकर क्या वाकई फंस गई है सब भारतीय जनता पार्टी? क्या भारतीय जनता पार्टी ने anujesh yadav को उतारकर भारी गलती कर दी? क्या anujesh yadav को मैदान में नहीं उतारना था? और क्या एक बड़ा सच है जो मुलायम परिवार ने anujesh yadav को लेकर बताया है, यानी कि वो कौन से सबूत हैं जिस सबूतों का खुलासा किया गया है और ये बताया गया है कि किस तरीके से anujesh yadav बुरी तरीके से फंस रहे हैं। दरअसल ऐसे ही नहीं, मुलायम परिवार ने anujesh yadav के साथ अपने रिश्तों को ख़त्म किए। खबर सामने आई कि समाजवादी पार्टी के प्रमुख akhilesh yadav और इसके अलावा पार्टी में सीनियर नेता dharmendra yadav, जिन्होंने एक बड़ा बयान दिया, उन्होंने बयान दिया कि मुलायम परिवार के साथ गद्दारी जिस तरीके से anujesh yadav ने की वो उन्हें बिल्कुल पसंद नहीं आई, क्योंकि परिवार को एक रख कर चलने का काम मुलायम सिंह यादव ने किया। लेकिन देखने को मिलता है कि सत्ता के लालच में जैसे ही anujesh yadav ने अपने कदमों को भारतीय जनता पार्टी की तरफ बढ़ाया, जैसे ही लालच में उन्होंने बीजेपी की तरफ हाथ बढ़ाया, उन्होंने रिश्तों को ख़त्म कर लिया। मुलायम परिवार ने anujesh yadav से रिश्ते ख़त्म कर लिए, जैसे अपर्णा यादव के साथ में आज कोई रिश्ता akhilesh yadav का नहीं है, dimple yadav का नहीं है, shivpal yadav का नहीं है, ठीक वही anujesh yadav के साथ है। ऐसे में अपने दर्शकों को बता दें कि anujesh yadav ने यादव परिवार से अलग निकलकर दूसरी पार्टी का दामन थाम थामा, ये परिवार के साथ गद्दारी की और उस वजह से ये देखा भी जा रहा है कि समाजवादी पार्टी के कई बड़े नेताओं, यहाँ तक कि यादव परिवार के कई बड़े चेहरों ने सीधे-सीधे तौर पर anujesh yadav पर ये आरोप भी लगाए कि anujesh yadav जो हैं वो पार्टी को तोड़ने का भी काम कर रहे थे और anujesh yadav जो हैं वो परिवार के खिलाफ बगावत भी करते नजर आ रहे थे। हालांकि उन्होंने कहा कि anujesh yadav, dharmendra yadav का जिक्र करें जो कि बहनोई हैं, भले ही वो कहते हैं कि वो मुलायम परिवार का हिस्सा रहे हों, लेकिन अब उनका परिवार से कोई बड़ा रिश्ता नहीं है और यादव वोट बैंक को भी भटकने की ज़रूरत नहीं है और karhal पर जीत हमारी ही होगी। हालांकि ये देखना होगा कि क्या समाजवादी पार्टी जिस बड़े आत्मविश्वास के साथ सीटों को लेकर दावा कर रही है, क्या उसमें कामयाब हो पाती है।